दोस्तों 29 जून को भारत सरकार ने इंडिया के अंदर बहुत सारी चाइनीज़ ऐप्स को बैन कर दिया था। उन सभी बैन हुई चाइनीज़ ऐप्स की लिस्ट आप अपनी फ़ोन की स्क्रीन पर देख सकते हैं। दोस्तों, इस लिस्ट के अंदर आपको बहुत सारी ऐसी ऐप्स मिल जाएंगी जो कि इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा पॉपुलर थी और बहुत ज़्यादा लोग इसे इस्तेमाल करते थे। इसी लिस्ट में आपको एक ऐसी ऐप भी मिलेगी जिसका नाम है शेयर इट। दोस्तों, शेयर इट का इस्तेमाल हम अपने एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन के अंदर डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए इस्तेमाल करते थे, लेकिन दोस्तों अब इसके बंद होने के बाद बहुत सारे लोग सोच रहे हैं कि शेयर इट का रिप्लेसमेंट क्या है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको मेड इन इंडिया ऐप जिसका नाम है जियो स्विच, इसके बारे में बताने जा रहा हूं। दोस्तों सबसे पहले हम जानेंगे कि आपको जियो स्विच क्यों इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों अगर आप अभी भी शेयर इट का इस्तेमाल करते हैं तो आपको जियो स्विच ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। उसके लिए आपके पास बहुत सारे रीज़न हैं। सबसे पहला बात यह है कि जियो स्विच जो है ये एक मेड इन इंडिया ऐप है और दूसरा रीज़न ये है कि जो जियो स्विच है उसका साइज़ जो है शेयर इट से बहुत ज़्यादा कम है। और यहाँ पर दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पर दोनों ही ऐप्स की डिटेल देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों लेफ्ट साइड पर आप शेयर इट की डिटेल देख सकते हैं और राइट साइड पर आप जियो स्विच की डिटेल देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि अगर आप अपने फ़ोन के अंदर शेयर इट का इस्तेमाल करते हैं तो शेयर इट आपके फ़ोन के अंदर सेव होने के लिए 35 एमबी की स्पेस कवर करेगी और दूसरी तरफ जो जियो स्विच है वो आपके फ़ोन के अंदर सेव होने के लिए सिर्फ और सिर्फ 5.7 एमबी की स्पेस ही कवर करेगी। तो दोस्तों एक तो आपको सबसे बड़ा फ़ायदा ये हो गया कि आपके फ़ोन के अंदर स्पेस बहुत ही कम इस्तेमाल हो रही है और दूसरा फ़ायदा ये है कि ये एक मेड इन इंडिया ऐप है और सबसे बड़ी बात ये है कि इसका काम दोनों का सेम ही है, आपको डेटा ट्रांसफ़र करना है एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन के अंदर, तो आप जियो स्विच का इस्तेमाल ज़रूर करिए। तो आज मैं आपको प्रॉपर एक वीडियो लेक्चर दूंगा, तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और इसी तरह की बहुत सारी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए हम अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर चलते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम अपने फ़ोन की स्क्रीन पर हम प्ले स्टोर के अंदर चले जाते हैं और प्ले स्टोर में यहाँ पर हम टाइप कर लेंगे जियो स्विच और आपके सामने एक ऐप आ जाएगी। इस ऐप को आपने इंस्टॉल कर लेना है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका साइज़ सिर्फ और सिर्फ 5.7 एमबी है। दोस्तों इस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद आपको कुछ एक सेटिंग करनी होगी और मैं आपको बताऊँगा कि आप किस तरीके से फाइल ट्रांसफ़र कर सकती हैं। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करिएगा, जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे उतना ज़्यादा इस इन Indian ऐप्स के बारे में लोगों को पता चलेगा और इसी तरह से हम अपने Indian डेवलपर को, Indian ऐप्स को सपोर्ट कर सकती हैं। दोस्तों हम यहाँ पर एक बात मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये ऐप जो है Indian App है, ये बिल्कुल सेम उसी तरीके से काम करते हैं जिस तरीके से पॉपुलर चाइनीज़ ऐप्स काम करती हैं। तो मैंने अपने चैनल पर बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ बनाई हुई हैं जिनके बारे में मैंने बताया है कि कौन सी ऐसी पॉपुलर चाइनीज़ ऐप्स है जो कि इंडिया के अंदर इस्तेमाल होती हैं और उनकी रिप्लेसमेंट कौन कौन सी है जो कि Indian ऐप्स है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी ऐप इंस्टॉल हो चुकी है, चलिए इसको ओपन कर लेते हैं और ओपन करने के बाद कुछ एक सेटिंग आपको करनी होगी।
आप जिस फ़ोन पर डेटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं और जिस जिस फ़ोन से डेटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, दोनों ही फ़ोन के अंदर JioSwitch App मौजूद होनी चाहिए, तभी आप डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और दोस्तों, आप इस ऐप की मदद से किसी भी तरह का डेटा, जैसे वो कोई पिक्चर हो, वीडियो हो, या फिर किसी भी तरह की कोई एप्लीकेशन हो, किसी भी तरह की कोई डेटा फाइल हो, आप उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दोस्तों, इसकी जो ट्रांसफ़र की स्पीड है वो बहुत ही ज़्यादा फास्ट है। और चलिए यहाँ पर अब नीचे हम गेट स्टार्ट के ऊपर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर कुछ एक परमिशन मांग रहा है। इसके अंदर हमारे जो मीडिया को एक्सेस करने की परमिशन, चलिए इसको हम अलाउ कर देते हैं और यहाँ पर इसको हम ओके बटन पर क्लिक कर देते हैं कि हमने दोनों ही फ़ोन के अंदर जो JioSwitch App है वो इंस्टॉल कर ली है। तो इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका जो इंटरफेस है वो बहुत ही सिंपल है। सबसे पहला काम आपने यही करना है कि आपने जिस फाइल जिस भी फ़ोन से डेटा ट्रांसफ़र करना है और जिस फ़ोन के ऊपर डेटा रिसीव करना है, दोनों ही फ़ोन के अंदर जो है वो जियो स्विच को इंस्टॉल कर लेना है। तो अब यहाँ पर अगर आप किसी को फाइल सेंड करना चाहते हैं तो यहाँ पर सेंड के ऊपर क्लिक कर दीजिए और जिस फ़ोन के अंदर आपने डेटा रिसीव करना है उसके ऊपर आप डेटा जो है वहाँ पर वो रिसीव बटन पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों आपके सामने जो भी आप डेटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उसकी आपके सामने एक लिस्ट आ जाएगी। तो सबसे पहले चलिए हम यहाँ पर सेंड बटन पर क्लिक कर तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, आप जिस फ़ोन से डेटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उस फ़ोन के अंदर मौजूद सभी फाइल्स की हमारे सामने एक लिस्ट आ गई है। तो आप इसके अंदर जो भी फाइल, जो भी डेटा आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे यहाँ पर मैं म्यूज़िक फाइल को ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैंने म्यूज़िक फाइल को सिलेक्ट कर लिया है। जो हमारे सामने जो एक सेंड बटन है वो हाईलाइट हो चुका है। और दोस्तों जिस भी फ़ोन पर आप डाटा रिसीव करना चाहते हैं उसके ऊपर आपको एक रिसीव का बटन होगा, उसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है और उस फ़ोन का आपने वाईफाई को इनेबल कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही आप सेंड बटन पर क्लिक करेंगे, ये जो आपका फ़ोन है वो दूसरे फ़ोन को स्कैन करना शुरू कर देगा, यानी कि सर्च करना शुरू कर देगा। लेकिन दोस्तों आपका दूसरा फ़ोन तब तक आप इसको जो डिटेक्ट नहीं कर पाएगा जब तक आप दूसरे फ़ोन को रिसीव बटन पर क्लिक नहीं करेंगे और उसका जो वाईफाई है उसको इनेबल नहीं करेंगे। तो दोस्तों वाईफाई और रिसीव बटन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने जो डिवाइस है वो डिटेक्ट हो जाएगी। और यहाँ पर दोस्तों आप स्क्रीन के नीचे देख सकते हैं कि हमारे सामने दो ऑप्शन और भी आ रही हैं। अगर आप जियो फ़ोन पर डेटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं और अगर आप आईफोन पर डेटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप सेकंड ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आपके सामने जो डिवाइस डिटेक्ट हुई है उसके उसको आपने सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद उसके ऊपर जो डेटा है वो ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों इसके अंदर बहुत ही फास्ट स्पीड से डेटा ट्रांसफ़र होता है और दोस्तों जैसे ही आप इस डिवाइस को सिलेक्ट करेंगे आप देख सकते हैं कि आपके सामने जो जितना भी डेटा है वो बहुत ही फास्ट स्पीड के अंदर डेटा ट्रांसफ़र होना शुरू हो रहा है। तो दोस्तों ये एक बहुत ही अच्छी ऐप है, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल ऐप है, आपको ये इंस्टॉल करनी चाहिए और ये इंस्टॉल होने के लिए ज़्यादा स्पेस भी कवर नहीं करती है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को दोस्तों लाइक और शेयर जरूर करिएगा और दोस्तों इसी तरह की बहुत सारी वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक देखते रहिए skill teacher. नमस्कार।